हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Secret Chef Kitchen में। आज यहाँ पर हम बनाएंगे बहुत ही साधारण सी सब्जी जिसका नाम है gawar phali। तो उसको ग्वार फली, gawar phali या cluster beans, khutti ki phali, तो इसको हम बहुत सारे नामों से अलग-अलग बुलाते हैं। तो इस सब्जी से बहुत ही प्यार करते हैं, तो इसके घर वालों ने दादी, नानी, मम्मी सबने अलग-अलग नाम इसके रख दिए हैं। यहाँ मैंने ली है ग्वार फली, जिसे मैंने काट कर और धोकर रखा हुआ है। अब हम गैस ऑन करके pan रखेंगे और उसमें डालेंगे तेल। तेल जब गर्म हो जाएगा तब हम यहाँ पर डालेंगे सबसे पहले हींग एक चुटकी। उसके बाद डालूंगी मैं अजवाइन एक चम्मच, और इसको जब हल्के से ये भुन जाएगी उसके बाद यहाँ पर हम डाल देंगे gawar phali। और इनको बस हमें सारी ऐसे ही डाल देना है, कोई मसाला कुछ नहीं डालना है। और इसको डालने के बाद इसको मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद इसको फिर हमें ढककर ऐसे ही पकाना है। तो मैं तेल में ही इसको पकाऊंगी। तो इसको आप धीमी आंच पर गैस पर रख दें, थोड़ा सा नमक डालकर, और इसको पकने दें। अब इसको थोड़ा सा मिक्स कर लें और मिक्स करने के बाद एक प्लेट से ढककर हम इसको रख देंगे। उसके बाद हम यहाँ पर फिर तैयारी करेंगे कुछ मसाले की। तो यहाँ सबसे पहले मैं डालूँगी छिला हुआ लहसुन की कली, उसके बाद ऐड करूँगी अदरक का टुकड़ा, फिर हम डालेंगे लाल मिर्च साबुत वाली, उसके बाद थोड़ा सा धनिया डाल देंगे साबुत, और इन सबको हम अच्छे से फिर क्रश कर लेंगे। तो ये हमें थोड़ी देर इसको कूट लेना है अच्छे से, जैसे अदरक को हम क्रश करते हैं उस तरीके से हमें इसे कर लेना है। तो यहाँ ये तैयार हो जाएगा मसाला। तो ये देखिए ये तैयार है। इस तरीके से आपको तैयार करना है। उसके बाद हम देखेंगे कि ग्वार फली हमारी पक चुकी है कि नहीं। इसको हम बीच-बीच में चलाते रहेंगे और ये चेक करते रहेंगे कि ग्वार फली पकी है कि नहीं। तो यहाँ पर अभी हम दोबारा से इसको ढककर रख देंगे थोड़ी देर के लिए, तब तक ये अच्छे से पक जाएगी। फिर हम दूसरी कढ़ाई लेंगे, उसमें डालेंगे तेल सरसों का। जब तेल गर्म हो जाएगा तो यहाँ पर मैं ऐड करूँगी हरी मिर्च कटी हुई। अब यहाँ पर ऐड करेंगे क्रश किया हुआ अदरक, लहसुन और मिर्च का पेस्ट। तो ये डालकर अब हम थोड़ा सा इसको भून लेंगे और जब ये एक मिनट के लिए भुन जाएगा तब यहाँ पर फिर हम ऐड करेंगे कटी हुई प्याज। तो कटी हुई प्याज डालने के बाद इसको भी हम दो मिनट को भून लेंगे और जब ये अच्छे से भुन जाएगी प्याज, उसके बाद फिर हम ऐड करेंगे यहाँ पर टमाटर कटे हुए।
टमाटर ऐड करने के बाद इसको मिक्स कर लेंगे और इसको फिर हम पकने के लिए छोड़ देंगे थोड़ी देर के लिए। तब तक यहाँ पर हम लेंगे एक बोल, उसमें मैं डालूँगी दही। दही अगर गाढ़ा है तो आप थोड़ा सा पानी डाल लें। अब इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले। तो मैं दही में सबसे पहले ऐड करूँगी हल्दी पाउडर एक चम्मच, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और अब इस सबको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। जब ये मिक्स हो जाएगा तो अब हम इसको पहले साइड में रख देंगे और अब चेक करेंगे हम कढ़ाई में कि टमाटर हमारे पक चुके हैं या नहीं। तो यहाँ पर टमाटर भी गल गए हैं, इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब यहाँ पर हम ऐड कर सकते हैं जो हमने मसाला तैयार किया है। तो पहले चेक कर लेते हैं यहाँ पर हम अपनी gwar phali कि वो पकी है या नहीं। तो यहाँ खोलकर देखेंगे और इसको मिक्स कर लें। और अब हम इसको हाथ से देख सकते हैं कि इस ये पकी है या नहीं। तो ये अच्छे से हमारी gwar phali पक चुकी है। और अब हम इसको साइड में गैस बंद करके रख देंगे। और अब हम जो टमाटर में जो हमने पेस्ट बनाया था दही के साथ मसालों का, इसको डाल देंगे और फिर हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद आप थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने अभी थोड़ा सा पानी इसी में डालकर मिक्स कर दिया है। तो ये ग्रेवी हमारी अब थोड़ी देर ऐसे ही हम भूनेंगे और इसमें थोड़ा सा ऐड कर देंगे यहाँ पर नमक। इसको मिक्स कर लेंगे और इसके बाद हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे लगभग आधा कप और इसको ऐसे ही छोड़ देंगे थोड़ी देर, जिससे कि ये अच्छे से बॉयल हो जाए। और फिर हम इसको ढककर पाँच मिनट के लिए आप ऐसे ही छोड़ दें। और पाँच मिनट के बाद हम इसको खोलकर देखेंगे तो यहाँ पर ये अच्छे से पक चुकी है और इसको चला लेंगे हम दो से तीन बार। चलाने के बाद फिर यहाँ पर मैं ऐड करूँगी अपनी gwar phali. तो यहाँ पर ये सारी gwar phali डालकर और इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे मसाले में। और मिक्स करने के बाद यहाँ पर हमारी जो gwar phali है एकदम तैयार है और इसको भी हम दो से तीन मिनट के लिए ढककर रख देंगे गैस पर, धीमी आंच पर। अब गैस बंद कर देंगे तो gwar phali एकदम तैयार है। अब इसमें हम थोड़ा सा ऐड कर देंगे क्रीम। ऑप्शनल है, अगर आप चाहें ऐड कर सकते हैं और नहीं चाहें तो कोई ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ मैंने थोड़ा सा दो चम्मच करीब क्रीम ऐड कर दी है और इसको फिर अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी।
और मिक्स करने के बाद ऐसे ही छोड़ देंगे। और अब हमारी जो सब्ज़ी है बनकर तैयार है और ऊपर से गार्निश करेंगे हरे धनिए के साथ। तो यहाँ मैं धनिया ऐड कर दूँगी। तो ये सब्ज़ी बहुत अच्छी बनती है। एक बार इसकी रेसिपी इस तरीके से आप ट्राई कीजिएगा। आपने बहुत तरीके से खाई होगी, लेकिन इस बार आप मेरे तरीके से ट्राई कीजिए और इसको किसी भी बर्तन में निकाल के सर्व कर सकते हैं। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा।